तो वेरी वेरी गुड इवनिंग दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। Raja babu naisarai यूट्यूब चैनल की audio cassette की दुनिया में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम जो audio cassette आपको दिखाने वाले हैं, कहीं ना कहीं इसका एक गाना सुनकर दोस्तों आपकी तबीयत मस्त हो जाएगी और आप भी कहने पर मजबूर हो जाओगे कि वाकई में यार गाने हों तो नब्बे के दशक के हों वरना ना हों। ठीक है, तो आज की कैसेट का रिव्यू आप पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत कर देना। फिल्म इतनी शानदार नहीं थी, लेकिन गाने दोस्तों इसके बहुत ही प्यारे थे। जैसा कि ये गाना आपको याद होगा, Utra Na Dil Me Ko इस दिल रुबा के बाद, Kumar Sanu की आवाज़ में यही वो गाना है और यही वो कैसेट है जो आपके दिलों पर राज करती है। तो आज की हमारी audio cassette आप सामने देख सकते हैं। कैसेट कंपनी का नाम है वीनस कैसेट और फिल्म का नाम है Uff Yeh Mohabbat. जी हाँ, Uff Yeh Mohabbat. प्रोड्यूसर डायरेक्टर इसके थे विपिन हांडा। जी हाँ, विपिन हांडा। और इस फिल्म में हमको मुख्य भूमिकाओं में abhishek kapoor, twinkle khanna एवं अनुपम खेर नजर आए थे। फिल्म तो दोस्तों ज़्यादा अच्छी नहीं थी, लेकिन इसके गाने इतने प्यारे थे कि अभी भी हम सुनते हैं तो सुनकर दोस्तों दिल खुश हो जाता है। तो आज हम आपका दिल एक बार फिर से खुश करने वाले हैं और आपकी वही उन्नीस सौ संतानवे की पुरानी यादें ताज़ा करने वाले हैं। तो फाइनली हमारे चैनल मतलब Raja Babu Naisarai यूट्यूब चैनल पर Uff Yeh Mohabbat की दो audio cassette हैं, जिसमें एक ओरिजिनल और मास्टर कैसेट है और दूसरा एक बहुत ही प्यारा कॉम्बिनेशन है दिल तेरा दीवाना के साथ। तो दोनों कैसेट आज के वीडियो में आपको देखने को मिलेंगी, साथ में audio cassette से ही छोटे-छोटे गानों की झलकियां भी सुनने को मिलेंगी। तो वीडियो कंटिन्यू करते रहना। तो चलिए सबसे पहले हम आपको मास्टर audio cassette दिखा देते हैं। तो ये रही मास्टर audio cassette, देख सकते हैं इसका पोस्टर कुछ इस प्रकार का है। बहुत से दर्शकों के कमेंट आ रहे थे कि यार Uff Yeh Mohabbat का रिव्यू ज़रूर करना। तो यहाँ पर लिखा है Uff Yeh Mohabbat. पोस्टर बहुत ही शानदार है, आप देख सकते हैं abhishek kapoor आपको नजर आएंगे, साथ में twinkle khanna और एक छोटा सा बच्चा भी है। इसके प्रोड्यूसर डायरेक्टर थे विपिन हांडा, म्यूजिक दिया था nikhil vinay ने और गाने लिखे थे रानी मलिक एवं विपिन हांडा ने। तो कुछ इस प्रकार का इसका फ्रंट साइड का पोस्टर है। इधर देखें तो यहाँ पर हमको वीनस का लोगो देखने को मिल जाता है। यहाँ पर लिखा है Uff Yeh Mohabbat. बैक साइड में देखें तो बैक साइड में गानों की बात करें तो पाँच और पाँच दस गाने इस audio cassette में दिए हुए हैं। यहाँ पर कुछ फ़ोटो भी हमको देखने को मिलेंगे, जैसे विपिन हांडा साहब का फ़ोटो है और इसके music director थे nikhil vinay, तो उनका भी यहाँ पर फ़ोटो देखने को मिल जाता है। इधर देखें तो इसकी पैकिंग है, जैसा कि आप देख सकते हैं जुलाई उन्नीस की। फाइनली ये मास्टर कैसेट है। जैसा कि आप जानते हैं कि फिल्म तो सन उन्नीस सौ संतानवे में रिलीज हुई थी, लेकिन कैसेट कुछ महीने पहले या कुछ साल पहले मार्केट में आ जाया करती थी और हम कैसेटों से ही गाने उस ज़माने में सुना करते थे। रही बात इसकी प्राइस की, तो उस ज़माने में इसकी प्राइस थी बत्तीस रुपये, लेकिन ये कैसेट सेल के लिए नहीं है। यहाँ पर लिखा है Venus record tape private limited. चलिए कैसेट दिखा देते हैं। तो ये रही एकदम ओरिजिनल मास्टर कैसेट। फिल्म का नाम है Uff Yeh Mohabbat. ये साइड भी है, यहाँ पर भी Uff Yeh Mohabbat लिखा हुआ है और सारी जानकारी आप पढ़ सकते हैं, बड़े छोटे छोटे अक्षरों में लिखी हुई है। यहाँ पर वीनस का लोगो, ये साइड भी है और ये है साइड ए। और रील इसकी बहुत अच्छी है। वैसे भी नब्बे के दशक की जितनी भी चीज़ें होती थी उनकी क्वालिटी बहुत ही शानदार हुआ करती थी। चलिए अब आपको दिखाते हैं इसका पोस्टर। तो इसका पोस्टर ज़्यादा बड़ा नहीं है, पर जो भी है आप देख लीजिए, पुरानी यादें ताज़ा कर लीजिए। ये फ्रंट साइड है और ये रहा इसका बैक साइड। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर फिल्म का नाम और सारी जानकारी आप देख सकते हैं लिखी हुई है, जो कि मैंने अभी आपको पढ़कर भी सुनाई थी। तो चलिए अब बारी आ गई है गाने की झलकियाँ सुनने की। तो गाने की झलकियाँ भी सुन लेते हैं। तो जो गाना मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, जो कि साइड ए का पहला गाना है, ये गाना अभी भी इस ज़माने में भी आपके दिलों पर राज करता है और इस गाने का तोड़ नहीं है। गाना के बोल हैं Utra Na Dil Me Ko इस दिल रुबा के बाद। ये गाना सुनकर आपको लगभग आपके महबूब की याद ज़रूर ही ताज़ा हो जाएगी। इस गाने में आवाज़ दी है नाइन्टीज़ किंग kumar sanu ने और इस गाने को लिखा है रानी मलिक ने।
दिल में कोई इस दिलरुबा के बाद।
साइड ए का यदि हम दूसरा गाना देखें तो ये गाना भी बहुत ही शानदार है। गाने के बोल हैं दीवानी दीवानी मैं दीवानी। इसमें आवाज़ दी है फरीद साबरी एवं सईद साबरी ने और इस गाने को भी लिखा है रानी मलिक ने।
दीवानी दीवानी मैं दीवानी तेरे दरस की दी।
साइड ए का यदि हम तीसरा गाना देखें तो गाने के बोल हैं तेरी लगन लगी। इस गाने में आवाज़ दी है फरीद साबरी, सईद साबरी, अनुपमा देशपांडे एवं बाबुल सुप्रियो ने और इस गाने को भी लिखा है रानी मलिक ने।
जो इश्क आशिकी ना समझे, लगन लगी तेरी लगन लगी, इस दिल में किसी का प्यार।
चलिए साइड ए का चौथा गाने की झलकियाँ और सुनाते हैं आपको। गाने के बोल हैं हाँ मुझे तुमसे मोहब्बत है। आवाज़ दी है नाइन्टीज़ किंग kumar sanu एवं स्वर की मूर्ति Kavita Krishnamurthy और इस गाने को लिखा है रानी मलिक एवं विपिन हांडा ने।
हाँ मुझे तुमसे मोहब्बत है,
साइड ए का यदि हम पांचवा गाना देखें तो गाने के बोल हैं बलमा कदर न जानी। आवाज़ दी है फरीद साबरी एवं सईद साबरी ने और इस गाने को लिखा है विपिन हांडा ने। चलिए साइड बी के गानों की झलकियां और सुना देते हैं। तो साइड बी का पहला गाना है, गाने के बोल हैं Meri Chhat Pe Aaya Karo. आवाज़ दी है Gurdas Maan एवं Kavita Krishnamurthy ने और इस गाने को लिखा है विपिन हांडा ने।
Meri Chhat Pe Aaya Karo, टीचर बन के तुम मुझे प्यार।
साइड बी का दूसरा गाना बहुत ही शानदार है। गाने के बोल हैं Jab Se Hai Sikha Dil Ne Dhadakna. आवाज़ दी है Kumar Sanu एवं Alka Yagnik ने और गाने को लिखा है रानी मलिक ने।
Jab Se Hai Sikha Dil Ne Dhadakna, करते हैं तुमसे प्यार।
साइड बी का तीसरा गाना और भी शानदार है। गाने के बोल हैं बरसों के बाद। आवाज़ दी है Kumar Sanu, Kavita Krishnamurthy ने और इस गाने को लिखा है रानी मलिक एवं विपिन हांडा ने।
बरसों के बाद बरसे हैं आज बादल ज़मीं को तरसे हैं।
साइड बी का यदि हम चौथा गाना देखें तो गाने के बोल हैं मैंने सीखा जो प्यार का पहाड़ा। आवाज़ दी है उदित नारायण, Kavita Krishnamurthy ने और इस गाने को लिखा है रानी मलिक एवं विपिन हांडा ने।
मैंने सीखा जो प्यार का पहाड़ा, मोहब्बतों ने मारा, ये आशिकी के दिन।
साइड बी का पांचवा और लास्ट गाना है। गाने के बोल हैं दामन जला दिया। आवाज़ दी है फरीद साबरी एवं सईद साबरी ने और इस गाने को लिखा है विपिन हांडा ने।
दामन जला दिया मेरा दामन, दामन जला दिया मेरा दामन।
तो दोस्तों अभी आपको मैंने Uff Yeh Mohabbat के पाँच और पाँच दस गाने पढ़कर सुनाए और छोटे-छोटे गानों की झलकियाँ भी सुनाई। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि कौन सा गाना आपको सबसे ज़्यादा पसंद आया इस audio cassette का। यदि आया हो तो कमेंट ज़रूर करना, आपके कमेंट का मैं इंतज़ार करूंगा। और साइड ए का पहला गाना तो मुझे पता है आपको पसंद तो आया ही होगा, पर कमेंट करना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना, क्योंकि ऐसे ही वीडियो हम प्रतिदिन आपके लिए लाते रहते हैं। चलिए हमारे पास एक कैसेट और है, ये देख लीजिए। Uff Yeh Mohabbat के साथ में है दिल तेरा दीवाना। जी हाँ, दिल तेरा दीवाना। इस कैसेट का रिव्यू फाइनली हमने कर दिया है। यदि आपको देखना है तो यूट्यूब में सर्च मारना दिल तेरा दीवाना audio cassette, तो हमारा वीडियो मिल जाएगा। फिर भी यदि आपको नहीं मिल रहा तो हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हैं। इसके अलावा यदि आपको कोई भी audio cassette का रिव्यू देखना है, मान के चलो आपको दिलवाले फिल्म का रिव्यू देखना है, जान फिल्म का देखना है, किसी का भी देखना है, तो उस फिल्म का नाम साथ में audio cassette आप जैसे ही टाइप करोगे तो आपको मेरा ही वीडियो देखने को मिलेगा। ठीक है, इधर दोनों फिल्मों के नाम लिखे हुए हैं, वीनस का लोगो, इधर दोनों फिल्मों के गाने हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं पाँच पाँच गाने हैं। पैकिंग की बात करें तो मार्च 1999 की पैकिंग है। फाइनली ये रेगुलर कैसेट है वीनस की, देख लीजिए, ये साइड ए है, ये साइड बी है। बाकी पोस्टर में यदि अंदर देखें तो दोनों फिल्मों के गाने और सिंगर के नाम लिखे हुए हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों कि उन्नीस में आई Uff Yeh Mohabbat का audio cassette review आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करना। चलिए अब हम आपको कल शाम के सात बजे मिलेंगे सन उन्नीस सौ संतानवे में आई ऐसी किसी अगली audio cassette के रिव्यू के साथ। जब तक के लिए आप खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद।